हलो गाइज, लगबग एक महने पहले हमने एक सील बन टेर्रे मनाया था चलिए देखें कि अभी उसमें क्या चल रहा है और क्या उसमें सब कुछ अभी भी ठीक है टेर्रियम को सील करने के कुछ घंटो बाद उसके अंदर के माहौल ने अपना काम करना शुरू कर दिया इसमें नमी भाब बनकर उड़ रही है और कांच के दिवारों पर जम रही है धीरे धीरे भाब पानी बनकर मीचे की और बह रही है और ये मिटी में मिलकर पौधों के काम में आ जाएगी ये सब कुछ हमारी बारिश की तरह ही हो रहा है कुछ पौधे मर जाते हैं और सड़ने से कारवन डाय ओक्साइड छोड़ते हैं जबकि बाकी बढ़ते हैं और इसका इस्तिमाल करते हैं इन मरे हुए पौधों से पोशकतत मिलते हैं जो खाद की तरह काम करते हैं कुछ दिनों के बाद हमने कुछ छोटे पोधों के नए अंकुर देखे जो इसके अंदर की बीजो से होगे होंगे फिर इसमें कुछ बिल्कुल अलग पोधे होगने लगे और काफी बड़े हो गए वो बढ़ते बढ़ते टेरियम के उपरी हिस्से तक पहुँच गए शायद आप उस कीड़े के बारे में भी सोच रहे होंगे जो हमारे टेरियम बनाते वर्ग गल्दी से अंदर चला गया था पर हमें तो वो कीड़ा इसकी सता पर कहीं दिखा ही नहीं लेकिन एक बार हमने ये देखा ये सफेज जीव एक छोटे कीड़े जैसा है जो शिकार की तलाश में काच की दिवार बनाए है रिकॉर्डिंग देखते वक हमने देखा कि नीचे एक और था और पता नहीं कि उन में से कितने जमीन की नीचे बैटे हों हो सकता है कि ये छोटे कीड़े उन बड़े कीड़ों की वज़ा से बने हों आपको क्या लगता है वैसे हम अपने टेरियम को फल्टे फूल्टे देखते रहेंगे और अगर कुछ दिल्चस बात होगी तो आपको ज़रूर बताएंगे